हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और अपना इनर वर्क बहुत ज़बरदस्त तरीके से कर ही रहे होंगे। तो आज हम बात करते हैं ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में। तो आप जानते ही हैं कि ट्विन फ्लेम रिलेशन होता क्या है, हीलिंग और गिविंग का होता है। तो कार्मिक रिलेशन क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं कि कार्मिक रिलेशन जो है पूरी तरह से सेल्फिशनेस पर निर्भर करता है। इनमें कोई एक पार्टनर या दोनों ही बहुत ही सेल्फिश होते हैं। तो कार्मिक कपल के बारे में अगर बात करें तो कार्मिक कपल्स का मतलब है दोनों सोल्स सीखने और सिखाने के लिए आई हैं। लेकिन क्या सीखने के लिए आई हैं? ये सीखने के लिए आई हैं कि how to become better person. ऐसे रिश्ते एक बुरे सपने की तरह होते हैं। क्यों? क्योंकि दोनों ही एक दूसरे को ट्रिगर करते रहते हैं, दोनों ही बैड बिहेवियर करते हैं, दोनों ही रोते रुलाते रहते हैं, दोनों ही ब्लेम करते रहते हैं। हम्म, दोनों ही फिज़िकली, इमोशनली और मेंटली एक दूसरे को हर्ट करते रहते हैं। ध्यान दीजिए, फिज़िकली, इमोशनली और मेंटली एक दूसरे को हर्ट करते हैं। ये होते हैं कार्मिक कपल। और फाइनेंशियली भी बहुत बुरी तरह से हर्ट करते हैं। फाइनेंशियली किसी का, एक दूसरे का पैसा खा लेना, चुरा लेना, छीन लेना, यूज़ कर लेना, कहीं गलत जगह में यूज़ कर लेना, इस तरह से, या अपने पर्पस के लिए यूज़ कर लेना, मांग के या छीन के या चोरी से। ये काम इस कार्मिक अकाउंट, इस कार्मिक कपल्स में होते हैं। यहाँ तक कि अच्छी पोजीशन होने पर भी वे दोनों कपल्स जो हैं बाहर तो अच्छे दिखते हैं, अदरवाइज़ अंदर जो है वो बड़े रैग्स में जीवन बिताते हैं। सेपरेट भी हो जाते हैं, बट इमोशनल जो होता है ना उनका ड्रामा, वो एक दूसरे को ट्रिगर करता रहता है। एक दूसरे को बहुत ज़्यादा वो घृणा करते हैं, जेलस करते हैं, वो एक दूसरे की खुशी देख नहीं पाते हैं। उन्हें बहुत बुरा लगता है कि सामने वाला हंस क्यों रहा है, खुश क्यों है, किससे बात कर रहा है, क्यों कर रहा है, इसे खुश नहीं होना चाहिए, ये इसने अच्छा क्यों पहना हुआ है, ये अच्छा दिख रहा है, ये आ, सामने वाला जो है तारीफ़ पा रहा है। तो ये चीज़ें उनको सहन नहीं होती हैं। बहुत एनवियस भाव उनके अंदर रहता है, कॉम्पिटिटर बन जाते हैं एक दूसरे के। मैरिड हो तो बहुत ही बुरा हाल हो जाता है, मारने मराना, गाली गलौच ये वो चलता है। और ब्लेम्स ऐसे चलते हैं कि आ, वो उनकी फैमिली को बोलेगा तो वो उसकी फैमिली को बोलेगी, उनको गंदा बोलेंगे, गलत बोलेंगे, और दोनों ही उस चीज़ से ट्रिगर होके दोनों एक दूसरे से लड़ेंगे, अब्यूजिंग लैंग्वेज यूज़ करेंगे। इस तरह से ये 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 जो साइकिल है ये चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाते ही रहते हैं, दिखाते ही रहते हैं। लेकिन अंत में अगर कोई एक ख़त्म भी हो जाए, चला जाए इस दुनिया से, तो जो दूसरा होता है ना Karmic कपल, वो बड़ा ही नार्सिसिस्ट का रूप ले लेता है। नार्सिसिस्ट का मतलब है कि बहुत ही एडिक्टिव हो जाता है, सेल्फिश हो जाता है, बहुत कंट्रोलिंग हो जाता है। उसके बच्चे हों तो वो बच्चों को बहुत ही बुरी तरह से कंट्रोल करने लगता है, रो के धो के, साम दाम दंड भेद कहते हैं ना जैसे, वो सारे उपाय करता है वो अपने बच्चों को कंट्रोल करने के लिए। इवन बच्चों की शादी होने के बाद भी बुरी तरह से वो कंट्रोल करते हैं। देखे मैंने कुछ ऐसी मदर्स देखी हैं जो <clears throat> सॉरी लड़कियां हैं उनकी, वो मैरिड हो जाती हैं तो शादी होने के बाद वो उनको इतने फ़ोन कॉल्स करती हैं दिन रात दिन रात दिन रात कि ना उनका ब्रेन वॉश पूरी तरह से हो जाता है और वो घर में वापस अपने पेरेंट्स के घर में आके बैठ जाती हैं। हैं एक तीन बेटियां हैं जिनकी मैंने जानती हूँ जैसे, तो वो तीनों बेटियों को, एक अमेरिका में, एक बाहर है, एक कहीं और है, तो तीनों का ऐसा ब्रेन वॉश किया कि तीनों घर में आके बैठी हुई हैं अपने बच्चों समेत, अपना ससुराल को छोड़ के, अपने अपने हस्बैंड्स को छोड़कर, और खुशी से हैप्पी हैप्पी फेस बनाए रहते हैं कि देखो एवरीथिंग इज़ वेरी फाइन, कि सब ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें। अपने घर छोड़कर अपने बच्चों के एडमिशन्स वहीं करा लिए जहाँ उनके पेरेंट्स हैं। तो ये नार्सिसिस्टिक प्रॉब्लम हो जाती है। तो अगर कोई एक ख़त्म हो जाए तो वो इस तरह का रूप बना लेते हैं अपना। ये अपने बच्चों को हमेशा डिपेंडेंट बना देते हैं, डराते रहते हैं, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तेरे ससुराल वाले ऐसे कह रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, हस्बैंड तुम्हारा ऐसा है, वैसा है, क्या कहा, क्या नहीं किया, क्या रोटी खाई, नहीं खाई, सब्ज़ी क्या बनाई, क्यों बनाई, किसने क्या कहा, फिर कैसे खाया, टेस्ट क्या था, इतना ज़्यादा कंट्रोलिंग, माय गॉड। तो ये नार्सिसिस्ट का ही रूप हो जाता है। ये Karmic कपल में बहुत ही ख़तरनाक रूप होता है और मैं नहीं चाहती कि कोई भी ऐसा चाहता होगा, मैं नहीं सोचती कि कोई भी ऐसा चाहता होगा कि कि मैं कभी किसी Karmic रिलेशन में पढ़ूँ। लेकिन पढ़ भी जाते हैं तो निकलना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन निकलना तो पड़ेगा ही ना। वो ऐसे ही कि अगर थोड़ी थोड़ी सी भी दोनों में से किसी एक में स्पिरिचुअलिटी है तो वो काफ़ी शांत हो जाता है। तो वो समझने लगता है कि सामने वाला तो बिगड़ गया है, ख़राब है, नार्सिसिस्ट है, ये ये कॉम्पिटिटर ही बना रहेगा, इस इसकी लाइफ में कभी चेंज नहीं आएगा, ये इसी साइकिल को बनाए रखना चाहता है, इसको इसी में ही मज़ा आता है, अब्यूजिंग में, फिज़िकली, मेंटली, हर तरह से उसको इसी में ही मज़ा आता है। और इस ये हर चीज़ में कोई ना कोई इस तरह का बहाना ढूंढ लेता है कि यही यही साइकिल रिपीट होता रहे। तो अगर किसी एक को समझ आ जाए दोनों कपल में से, तो वो काफ़ी शांत होने लगता है, अपना पूजा पाठ में रम जाता है, मेडिटेशन करता है, योगा करता है, वीडियोस बनाता है, गाने गाता है, ट्रैवलिंग करता है। जैसे देखा मैंने किसी कपल में से एक को कि वो ना ज्योतिर्लिंग का उन्होंने पूरा प्लान बना रखा कि अब मैं सारे के सारे जितने भारत में ज्योतिर्लिंग है ना, उनके दर्शन करने जाऊंगी। उन्होंने पूरा ग्रुप बना लिया, सत्संग का बना लिया, सब कुछ कर लिया। अपने हस्बैंड से बिल्कुल ही रहते साथ ही हैं, लेकिन काम बिल्कुल अलग अलग तरीके से हो रहे हैं। तो वो बिल्कुल दूसरा कपल जो थोड़ा भी स्पिरिचुअल हो ना, तो वो पूरी तरह से समझ जाता है कि सामने वाला तो सुधरेगा नहीं, मुझे सुधारना है अपने आप को, मुझे जीना है अपने लिए, अपने बच्चों के लिए। अगर मैरिड में है तो, मैरिड रिलेशन में है तो तो वो अपना अच्छे से सॉलिट्यूड में आता है। अब मैं ये कह रही हूँ कि जब तक हम Karmic रिलेशन में हैं, चाहे कपल हैं चाहे नहीं हैं, तब तक हम कोई लेसन नहीं सीखते ना, तब तक Karmic साइकिल जो है बार बार भुगतना पड़ता है। वही मैं कह रही हूँ, जब लेसन कोई सीख ले कि हाँ भाई हाँ, कि सामने वाला नहीं सुधरेगा, मुझे चेंज होना है, तो चेंज अपने आप को करना होता है, दूसरा चेंज कभी नहीं होता। तो अगर आप अपने आप को चेंज करेंगे ना तो नेक्स्ट लाइफ में भी आपको अच्छा जीवन मिलेगा, नहीं तो आपको यही Karmic रिलेशन आपको दोबारा घूम कर वापस मिलेगा। क्योंकि अभी जो Karmic रिलेशन है किसी के भी साथ, चाहे आप मदर के साथ Karmic रिलेशन में हैं, फादर के साथ, सिबलिंग के साथ, कजिन्स के साथ, या कोई फ्रेंड जो आपको मेंटली, इमोशनली, फाइनेंशियली नीचे करता हो, धक्का देता हो, आपको आपके लिए गड्ढे खोदता हो, आपके लिए र्यूमर्स फैलाता हो कि अरे ये तो ख़राब है, ये है, वो है, ये गलत चीज़ें कर रहा है, ये गलत संगति में पड़ गया, इस तरह से बहुत से लोग होते हैं। इसलिए कह रही हूँ आंखें खोलिए, अपनी आंखें खोलिए। अपनी आंखें तभी खुलती हैं जब आप मेडिटेशन वगैरह करते हैं। आपके फ्रेंड्स होते हैं जो बहुत मुंह पे अच्छा बोलते हैं, पीछे से आपके लिए बहुत गज़ब के र्यूमर्स फैलाते हैं। तो इन आस्तीन के सांपों को पहचानिए कि कौन क्या है। हर कोई आपके साथ सही नहीं होगा। आपको बाद में फील होगा कि हाँ मैं अकेला रह गया, तो ठीक है, बुरे लोगों की संगति से अकेला रहना अच्छा, वैसे भी सॉलिट्यूड में जाइए, है ना। तो अभी अगर आपने खुद को चेंज नहीं किया तो नेक्स्ट लाइफ में तो ये जाएगा ही जाएगा, तो ये लाइफ भी ख़राब होगी ही उसके साथ रहते हुए, उस Karmic रिलेशन में रहते हुए। तो इसलिए अभी आपको चेंज होना होगा, आज से, अभी से। उसको माफ़ कर दो, ठीक है, उसने जो किया किया, उसने आपके साथ जैसा भी गंदा बिहेवियर किया कि जा भाई मैंने तुझे माफ़ किया, लेकिन मैंने अपने आप को भी माफ़ किया, अपने आप को इस तरह से कि भाई मैंने इतने साल अपने आप को इस रिलेशन में रखा, I am so sorry to myself, अब मुझे चेंज होना है, अब अपना पैशन पे लग जाओ, आपको जो आता है उस काम में लग जाओ। और इस लाइफ में जो भी Karmic रिलेशन है वो Past Life का तो का ही तो रिज़ल्ट है ना, जो भी पिछले, क्योंकि पिछले जन्म में जो थे तभी तो हम Karmic रिलेशन में पड़े, है ना। तो अब इस Karmic रिलेशन को ख़त्म करने के लिए आप, आप अपने पैशन में लग जाइए। आपका जो भी टैलेंट है, जो भी हिडन टैलेंट है, जो भी गॉड गिफ्टेड टैलेंट है, उसको पहचानिए। सॉलिट्यूड में जाइए, मेडिटेशन कीजिए, माँ भगवती से प्रार्थना कीजिए, चामुंडा से प्रार्थना कीजिए, राम जी से कीजिए, हनुमान जी से कीजिए, जीसस से कीजिए, मोहम्मद से कीजिए, जो भी आपके धर्म में है आप अपने गुरुओं से कीजिए, सबसे प्रार्थना कीजिए कि हे ईश्वर मुझे शक्ति दे, सामर्थ्य दे कि मैं अपने आप को पहचान पाऊँ, मेरे अंदर क्या मेरा पैशन है, मेरा अंदर क्या टैलेंट है, प्लीज़ मुझे बताएं, मुझे उस ओर अग्रसर कराएं, मेरे लिए मुझे वो काम करने के लिए दें, मुझे सपने में बताएं, किसी तरह से मुझे मैसेज दें। तो ऐसे ईश्वर से प्रार्थना करें। हम्म, खुद को टाइम दें, अपने आप को स्पेस दें, सॉलिट्यूड में जाएं, ऐसे लोगों से रिलेशन कट करने की कोशिश करें। लेकिन लेसन सीखने के बाद, एक तो होता है गुस्से में कट कर दिया, ठीक है जी आज से तुम मेरे माँ नहीं, तुम मेरे बाप नहीं, तुम मेरे भाई नहीं, तुम मेरा फ्रेंड्स नहीं। देखिए गुस्से में आप चले जाएंगे, ठीक है, लेकिन दूसरी जगह अब आप अब आप दूसरे माँ बाप, भाई और फ्रेंड्स ढूंढेंगे किसी के अंदर, किसी और ह्यूमन बीइंग के अंदर। जब आप किसी और के अंदर फिर वही रिलेशन ढूंढना चाहेंगे ना, तो आपको वैसे ही Karmic अकाउंट रिलेशन मिलेंगे, Karmic कपल्स, Karmic फ्रेंड्स ऐसे ही मिलेंगे। क्यों? क्योंकि आपके अंदर वो चीज़ अभी चुभी हुई है, आपने अपने आप को चेंज नहीं किया, आपने अपने पैशन के ऊपर काम नहीं किया, आपने अपना इनर वर्क शुरू नहीं किया, आपने मेडिटेशन नहीं किया, तो आपको गुस्से में छोड़े हुए Karmic रिलेशंस आपको दूसरे Karmic ख़तरनाक और ज़्यादा ख़तरनाक रिलेशंस में फंसा के रहेंगे। तो अगर इसी जन्म में, इस लाइफ साइकिल्स में ही इस Karmic रिलेशन से छुटकारा पाना है तो अपने आप को टाइम स्पेस दें, सॉलिट्यूड में जाएं, मेडिटेशन करें, पूजा प्रार्थना, मंत्र जाप, जो भी आपको अच्छा लगता है, या कुछ नहीं करना है, आप खाली चले जाएं। जैसे लोटस टेम्पल में जाते हैं ना, तो वहाँ कहते हैं बस जी अंदर चुपचाप बैठ जाओ, कुछ नहीं करना, धूप दीप अगरबत्ती कैंडल कुछ भी नहीं करना, कोई मंत्र जाप नहीं, कुछ नहीं आता आपको, चुपचाप बैठ जाना है। अपना सुखासन में बैठ गए आराम से, सोचिए कि हम कौन हैं, क्यों हैं, मेरा क्या रिलेशन है, मुझे ऐसे रिलेशंस क्यों मिल रहे हैं। ये अपने आप से क्वेश्चंस कीजिए, आंसर ज़रूर मिलेगा। पास्ट को याद नहीं करना है, लेकिन पास्ट से लेसन ज़रूर सीखने हैं। पास्ट से लेसन सीख लीजिए, उसके बाद रिलेशन को कट कर दीजिए। आसान नहीं है, बहुत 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 मुश्किल है। ज़बरदस्त आंसू बहेंगे, ज़बरदस्त डर आएगा, लेकिन उस डर से जीतना ही आपकी ज़िंदगी होगी। डर के आगे जीत होती है, ये याद रखिएगा। बहुत से रिलेशन होते हैं, बड़ी सिस्टर होती हैं, बड़े ब्रदर होते हैं, जिनको आपने बचपन से बहुत आदर रिस्पेक्ट दिया होता है, लेकिन वही ज़बरदस्त Karmic होते हैं। आपको बार बार एहसास होगा, अरे हाँ यार, इन्होंने तो मेरे हर काम में अड़ंगी अड़ाई थी, मुझे कोई कोर्स पूरा नहीं करने दिया, मुझे किसी अच्छी जॉब पे लगने नहीं दिया, लगने से पहले कोई अड़ंगी अड़ा दी, रोने धोने लग गए, या अपना कुछ काम स्टार्ट कर दिया, या शिफ्टिंग ही करा दी घर की, अब मैं परेशान हो गया, या मेरा कोई <clears throat> रिलेशन में था, मैं वो रिश्ता तोड़वा दिया झूठ बोल के, र्यूमर करके। तो ये अपने रिश्ते भी हो सकते हैं, अपने घर के, ये सिबलिंग्स वगैरह मैं बार बार बता रही हूँ, ये सबसे ज़्यादा यही होते हैं, बहुत ख़तरनाक Karmic, क्योंकि इन्हें सबका आपका सब कुछ पता होता है बचपन से लेके अब तक का। तो ये ऐसा ज़बरदस्त मैनिपुलेट कर देते हैं आपको, इतना डिपेंडेंट बना देते हैं कि आपको डर लगने लगता है कि इनसे दूर गए तो फिर क्या होगा मेरा।
तो इसीलिए इस डर से बचने के लिए आप सॉलिट्यूड में जाएं, मेडिटेशन करें, ईश्वर से प्रार्थना करें। ईश्वर ज़रूर सुनता है। जो इंटेंस प्रेयर की मैं बार बार बात करती हूँ, ईश्वर ज़रूर सुनता है, ईश्वर ज़रूर सुनता है। इस बात को विश्वास मानिए, ज़रूर हिम्मत देता है आपको। अगर आप उनसे शक्ति और हिम्मत मांगें, सही रास्ता मांगें, आपका सोल पर्पस क्या है इस लाइफ में उसको मांगें, अपने आप को ढूंढें, आंसर्स ज़रूर मिलते हैं। ईश्वर आपको ज़रूर आंसर्स देता है। इस तरह के Karmic रिलेशन से पूरी तरह से कट करवा देता है, हर तरह से कर, कट करवा देता है, आपको लेसन सिखाता है और आपको नई ज़िंदगी देता है। ईश्वर में विश्वास रखिए। इसलिए कहती हूँ, have complete faith on God. जो भी धर्म के हैं आप, भगवान एक ही है। ये धर्म हम लोगों ने बना रखे हैं, हमारे दिमाग ऐसे हैं ना, ह्यूमन बींग्स के दिमाग ही ऐसे हैं, तू उस धर्म का, तू उस धर्म का, तू उस धर्म का। ऊपर जब जाते हैं ना मरने के बाद, तो स्पिरिट कहती है एक ही तो भगवान है, एक ही तो ईश्वर है। तू कहता है मैं उसको, मैं उसको, लैंग्वेज अलग अलग है, स्किन कलर अलग है, उसी में तुम लड़ते रहते हो, सारी ज़िंदगी बिता देते हो, मैं ऐसा मैं वैसा, हमारे में तो ऐसे, हमारे में तो ऐसे, करते करते तुम यहाँ आ गए हो। अब जाओ, अब अगले जन्म में और Karmic रिलेशन जोड़ के प्लस करके देता हूँ मैं तुम्हें। और फिर कहते हैं अरे हमारी तो ज़िंदगी ख़राब है। फिर और गंदे रिलेशंस में जाते हैं और गंदी झोपड़पट्टी में जन्म मिलता है। इसलिए कह रही हूँ अभी से चेंज हो जाइए, अपने आप को चेंज कीजिए, बुरे लोगों से दूर रहें, बहुत अच्छा है। ब्लड रिलेशन है तो क्या हो गया, गलत कर रहे हैं जो पॉजिटिवली आपको वैल्यू नहीं देते हैं, आपका हमेशा अहित करते हैं, अड़ंगी अड़ाते हैं, कभी आगे नहीं बढ़ने देते, उनको आंखें खोल कर देखना सीखिए। भगवान आपकी ज़रूर रक्षा करेंगे। Thank you so much देखने सुनने के लिए।